हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा Crystal Palace vs Liverpool के बीच। तो लिवरपूल प्रीमियर लीग का one of the best club माना जाता है और अभी ये टीम इस सीजन बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है। फिलहाल ये टॉप टू में सेकंड स्पॉट में है और एक तरीके से टाइटल रेस में चल रहे हैं आर्सेनल और मैनचेस्टर सिटी के साथ। पंद्रह मैचेस इन्होंने खेले हैं जिसमें थर्टी फोर इनके पॉइंट है, थर्टी फोर ही इन्होंने गोल स्कोर किया और चौदह गोल कंसीड किए हैं। तो अभी तक बहुत अच्छा परफॉर्मेंस रहा है लिवरपूल का और इस परफॉर्मेंस को उनको कंटिन्यू करना होगा बिकॉज टाइटल रेस बहुत क्लोज है। अभी स्टार्टिंग में आप देखेंगे तो आर्सेनल, सिटी, लिवरपूल सब आसपास ही एक दूसरे के, तो इस वजह से यहाँ से लिवरपूल को कंसिस्टेंट रहना जरूरी है। वहीं जो इनके अपोनेंट है Crystal Palace, इनकी इस सीजन की शुरुआत तो अच्छी रही थी लेकिन लास्ट कुछ मैचेस में इनकी फॉर्म बहुत गिरी है और अब एक टाइम में नाइन्थ या टेंथ में थे, अब ये फोर्टीन्थ में आ गए। बहुत रिसेंट फॉर्म है, बहुत खराब है। पंद्रह मैचेस में सिर्फ सोलह पॉइंट हैं, चौदह इन्होंने गोल स्कोर किया और इक्कीस गोल कंसीड किए हैं। एक तरफ लिवरपूल बहुत अच्छी फॉर्म में है, दूसरी तरफ पैलेस की जो रिसेंट फॉर्म है वो बहुत ज़्यादा खराब है। एक बार मैं आपको दोनों का प्रीवियस रिजल्ट दिखाऊं तो लिवरपूल ने अपने लास्ट प्रीमियर लीग मैच में टू नील से शेफील्ड यूनाइटेड को हराया। वेन डाइक और शोबोस्लाई दोनों ने उस मैच में एक एक गोल मारा और अलेक्जेंडर आर्नोल्ड और नूनेज का एक एक असिस्ट था। वहीं पैलेस जो है Crystal Palace अपना लास्ट मैच टू नील से बमौत के हाथों हारी है। फिलहाल इस वाले मैच की बात की जाए, ऑल्दो मैच पैलेस के होम में जरूर है लेकिन पैलेस की जो रिसेंट फॉर्म है वो बहुत खराब है और ओवरऑल क्वालिटी में भी लिवरपूल पैलेस से एक बेटर टीम है। तो इसे देखते हुए मैं ये कहूँगा इस मैच को जीतने के लिए लिवरपूल ही एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम लिवरपूल को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइस सबसे मेन चीज, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम में अपडेट होगी वो आपको हमारे Telegram Channel में मिलेगी। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले स्टार्ट करते हैं लिवरपूल से। ये फेवरेट्स हैं, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर स्मॉल लीग में लिवरपूल के पिक करने वाला हूं। तो लिवरपूल की प्रोबेबल इलेवन पर नजर डालते हैं। कैलेहर इनके गोलकीपर होने वाले हैं, चार इनके डिफेंडर होंगे Alexander Arnold, Konate, Van Dijk और सिमिकास। फिलहाल इस मैच में बहुत अच्छा चांस है कि लिवरपूल क्लीन शीट रख ले, तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर उनके पिक कर रहा हूँ। चारों तो मैं नहीं ले आ रहा हूँ बिकॉज मैं एक एक्स्ट्रा अटैकर ले आऊंगा। मैं अभी कोई तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ और जो मेरी टॉप थ्री चॉइस है वो है Alexander Arnold, Van Dijk and Tsimikas. अब जो सिमिकास है आपको लगता है अगर ये फ्लॉप होंगे तो आप इनके प्लेस में कोनाटे ले सकते हो, बट अभी मैं कोनाटे ड्रॉप करके बाकी तीनों को पिक कर रहा हूँ। इनफैक्ट अलेक्जेंडर अर्नोल्ड की तो रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है, रेगुलर गोल असिस्ट कर रहे हैं पिछले कुछ मैचेस में, बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट देते हैं, तो मे भी आप इनको स्मॉल लीग में चाहे तो वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। तो मैंने तीन डिफेंडर लिया, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, वेन डाइक और सिमिकास, और अभी मैंने कोनाटे को ड्रॉप किया है।
मिडफील्ड थ्री होंगे शोबोस्लाई, एंडो और कर्टिस जोन्स, क्योंकि इनके जो मैनेजर है क्लॉप, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला कि मैक एलिस्टर फुली फिट नहीं है, वो नहीं खेलेंगे, तो एंडो और जोन्स खेलेंगे। अब एंडो और जोन्स अभी के लिए मैं इन दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ। एंडो डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है, लास्ट टू लास्ट मैच में एक रैंडम गोल मारा, लेकिन हर मैच में गोल नहीं मारेंगे, जबकि जोन्स भी ओके ओके इनसे बेटर ऑप्शन मिल रहे थे। तो अभी के लिए मैंने एंडो और जोन्स को तो इग्नोर किया, लेकिन मैं शोबोस्लाई को श्योरली पिक करूंगा। पिछले मैच में इन्होंने गोल मारा और एक गोल स्कोरिंग मिडफील्डर है जो बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे खासे पॉइंट देते हैं, तो मैं शोबोस्लाई को अभी के लिए मिडफील्ड में श्योरली पिक कर रहा हूँ। बाकी मैंने एंडो और जोन्स को इग्नोर किया है। फॉरवर्ड थ्री होंगे मोस्ट प्रॉब्ली साला, नूनेज और डियाज, तीनों मस्ट पिक हैं, तीनों लिवरपूल के टॉप गोल स्कोरर्स में आते हैं और साला तो इनके टेलिस्मैन है, ऑलरेडी टॉप स्कोरर है, पेनल्टी टेकर है, क्लियर कट कैप्टनसी ऑप्शन होंगे। बाकी नूनेज डियाज भी वाइस कैप्टनसी के टॉप ऑप्शन होंगे अलॉन्ग साइड अलेक्जेंडर आर्नोल्ड। तो ये लिवरपूल की इलेवन थी, जो मैं अभी के लिए सेवन प्लेयर ले रहा हूँ। मैं तीन डिफेंडर ले गया, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, वेन डाइक और सिमिकास। इसके अलावा मैं शोबोस्लाई, डियाज, नूनेज और मो साला को पिक करके गया हूँ। बाकी साला इनकी पेनल्टी भी लेंगे और ये अभी तक के लिवरपूल के सीजन के स्टेट है, आप देखिए दस गोल है साला के, चार नूनेज और चार जोटा के गोल है, तीन डियाज के हैं, दो अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, गापको और शोबोस्लाई के भी दो गोल है। बाकी आप असिस्ट वाला कॉलम भी देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिलाऊंगा, इस मैच की फाइनल टीम या अपडेट के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम बात करते हैं अपोनेंट Crystal Palace की। तो सैम जॉन्स्टन इनके गोलकीपर होंगे। मेरे अकॉर्डिंग लिवरपूल ज़्यादा अटैक करेगी तो मैं गोलकीपर इनके पिक कर रहा हूँ जॉन्स्टन को। चार इनके डिफेंडर हैं, जो वार्ड, वाकिम एंडरसन, गेही और क्लाइन। अभी के लिए मैं यहाँ से एक डिफेंडर ले आ रहा हूँ, लेकिन अगर आपको लगता है इनकी थ्रेशिंग होगी, जिसके मुझे बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं लग रहे, लेकिन अगर आपको लगता है लिवरपूल चार पांच गोल मार देगी तो आप चाहे तो इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हैं। बट अभी मैं एक डिफेंडर ले आ रहा हूँ और वो बहुत स्टैंडर्ड ऑप्शन है, वो है इनके सेंटर बैक हुआकिम एंडरसन, जो हेडर में भी सॉलिड है, ऑलरेडी दो तीन हेडेड गोल मार चुका है सीजन, और ये डिफेंसिव वाइज भी रेगुलर पॉइंट देता है। तो अभी के लिए मैं हुआकिम एंडरसन को लेके गया हूँ। बाकी मैंने अभी के लिए गेही, क्लाइन, वार्ड तीनों डिफेंडर इग्नोर किया, मैं सिर्फ एंडरसन के साथ ही जा रहा हूँ। डिफेंसिव मिडफील्ड में लर्मा और क्रिस रिचर्ड्स खेलेंगे। अगर आप लास्ट दो तीन मैचेस देखेंगे तो क्रिस रिचर्ड्स इनको मौका मिला और इन्होंने अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दिए, लेकिन ओवरऑल लॉन्ग टर्म में लर्मा ज़्यादा बेटर ऑप्शन है, ये डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं और पिछले सीजन बमौत में हमने देखा था ये रेगुलर गोल भी मारते थे। यहाँ पे तो पैलेस में नहीं आया, बट ये केपेबल है वो करने में। तो अगर आपको इन दोनों में किसी एक को लेना है आप लर्मा ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं इन दोनों को ही क्रिस रिचर्ड्स और लर्मा को इग्नोर कर रहा हूँ। मैं ओलिसे को मिडफील्ड में श्योरली पिक करूंगा। मेरे अकॉर्डिंग एजे के along side one of the best या द बेस्ट प्लेयर है Crystal Palace का। पेसी है, स्किलफुल है, इंजरी से आप कमबैक करो और लास्ट टू लास्ट मैच में एक अच्छा गोल भी मारा, तो ओलिसे बहुत टॉप क्वालिटी प्लेयर है। तो मैं माइकल ओलिसे को श्योरली पिक करूंगा और ये कॉर्नर फ्री किक वगैरह भी अच्छी लेता है। बाकी श्लब ओके ओके है, कभी कभी ओकेजनली गोल मार देता है, लेकिन इनसे बेटर ऑप्शन मिल लेते मैं इग्नोर कर रहा हूँ। फॉरवर्ड में आपको एडवर्ड और आयु मिलेंगे।
एडवर्ड जो है वो पैलेस का टॉप स्कोरर है, छह गोल मारे हैं और ऐसा हो सकता है कि एजे जो इंजर्ड है उनके एब्सेंस में पेनल्टी ले ले। तो अभी के लिए मैं पैलेस के टॉप स्कोरर एडवर्ड को लेके गया हूँ, क्योंकि लिवरपूल ऑल दो मैचेस जीत रही है लेकिन डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा सॉलिड नहीं है, तो हो सकता है पैलेस अपने घर में एक गोल मार दे। तो मैंने एडवर्ड लिया। आयु के लिए मेरे पास स्पॉट नहीं था, बट अगर आप श्योर है एडवर्ड नहीं मारेगा तो आप उनके प्लेस में आयु ले सकते हैं, क्योंकि आयु गोल असिस्ट भी कर सकता है और ये डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन भी करता है। बट अभी के लिए मैं एडवर्ड ले रहा हूँ और आयु के लिए मेरे पास स्पॉट नहीं था। तो ये Crystal Palace की इलेवन थी, जो मैं चार प्लेयर ले गया, मैं गोलकीपर सैम जॉन्स्टन ले गया। इसके अलावा मैं डिफेंडर हुआकिम एंडरसन और मैं माइकल ओलिसे और एडवर्ड को भी करके गया हूँ। बाकी ये अभी तक के पैलेस के सीजन के स्टैट हैं, छह गोल है एडवर्ड के, दो एंडरसन और एजे के हैं, एक एक गोल है श्लप, आयु और ओलिसे का। बाकी आप असिस्ट वाला कॉलम देख सकते हैं। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में। तो मैं एक नैरो टू ने लिया, एक टू वन लिवरपूल विक्ट्री के साथ जा रहा हूं। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने पैलेस से लिए जॉन्स्टन, मैंने तीन लिवरपूल से डिफेंडर लिए हैं, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड है वेंडाई के सिमिका से, एक डिफेंडर पैलेस से मैंने लिया है वो है हुआकिम एंडरसन। मिडफील्ड में मैंने शोबोसलाई और डियास लिवरपूल से लिया है, वहां से मैंने ओलिसे लिया है। फॉरवर्ड में मैंने नूनेज और साला लिवरपूल से लिया और वहां से मैंने उनका टॉप स्कोरर एडवर्ड लिया। अगर आपको लगता है एडवर्ड फ्लॉप होगा आप इनके प्लेस में जॉर्डन आयु ले सकते हैं, नहीं तो आप एक मिडफील्डर लेना है तो आप लर्मा के साथ भी जा सकते हैं। बाकी आप एक चेंज डिफेंस में कर सकते हैं, मे भी किसी को लगता है सिमिकास का ऑफ डे जाएगा तो आप सिमिकास हटा के कोनाटे के साथ भी जा सकते हैं। बाकी ओवरऑल मैं अटैकर सारे ले आ रहा हूँ। कैप्टनसी के क्लियर कट ऑप्शन साला ही रहेंगे in any Liverpool match. Vice captaincy में तीन तीन अच्छे ऑप्शन है, नूनेज है, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड है, डियाज है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इन तीनों में किसी को भी कर सकते हो। बट फिलहाल मुझे जिस तरह की फॉर्म में अलेक्जेंडर आर्नोल्ड नजर आ रहे हैं ना, तो मैं मोस्ट प्रॉब्ली उनको ही अपना वीसी करूंगा, बट नूनेज और डियाज भी इक्वली अच्छे ऑप्शन है। तो अभी ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको मेरे Telegram Channel से ज्वाइन करना है, तो Telegram Channel का लिंक आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या मिल जाएगा टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए।